जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। आखिर सिखों को funding कहां से आ रही है? सारे लोग पूछ रहे हैं funding कहां से आ रही है। ये बात तब क्यों नहीं पूछी जब लाखों हिंदू केदारनाथ की बाढ़ में बह रहे थे, भूखे मर रहे थे, तब ये खालसा पंथ खड़ा हो गया था सारे हिंदुओं के लिए, लाखों लोगों के लिए, लंगर की सेवा के लिए। तब किसी ने ये सवाल नहीं किया। जब केरल में बाढ़ आई तब किसी ने ये सवाल नहीं किया। निरंतर चार महीने जो लॉकडाउन में सिखों ने जो है पूरे भारत की, देश और विदेश की, जहां तक कि कनाडा के मन जो है कनाडा तक के जो राष्ट्रपति है उसने भी सिखों का एहसान माना, लेकिन हम हिंदुओं ने फिर भी वो एहसान नहीं माना। और आज हम पूछ रहे हैं कि सिखों के पास funding कहां से आ रही है। अगर इन्होंने अपने लिए आज, अगर आज पहली बार देश में ऐसा हुआ है कि कभी भी सिखों ने जो भी है बाबे नानक के लंगर की सेवा दी है तो अपने लिए कभी नहीं, हमेशा और हमेशा जरूरतमंदों के लिए दी है। आज भी उनकी नजर में वो जरूरतमंद ही है। सिखों के कदम रखने से पहले ही लंगर पहुंच जाता है, भंडारा पहुंच जाता है। सिख कभी भीख नहीं मांगते हैं, कभी इनको मांगने की जरूरत नहीं पड़ती है। सिखों को funding हो रही है, खुद श्री अकाल पुरख कर रहे हैं, बाबा नानक कर रहे हैं, वो funding कर रहे हैं। सिख कौम एक अमीर कौम है। सिखों के पास दस गुरुओं का आशीर्वाद है, ये पैदा होते ही दस गुरुओं का आशीर्वाद मिल जाता है। हम हिंदुओं के पास एक गुरु का आशीर्वाद नहीं है। ये फर्क है सिखों और हम में। हमारे को हमारे बोला जाता है कि दस जन्म लेने के बाद तुम्हें एक गुरु की प्राप्ति होती है, लेकिन सिख जी धर्म में जैसे ही पैदा होते हो ना, सीधा दस गुरुओं की प्राप्ति हो जाती है। ये फर्क है। ये दो परसेंट सिख है, ये दो परसेंट सिख है जो अट्ठानवे परसेंट भारतीयों को और विदेशियों को पालने का दम रखते हैं, लेकिन हम अट्ठानवे परसेंट होकर भी सिखों के साथ कभी कंधा मिलाकर कभी नहीं चलते। जब ये लंगर लगाते हैं तो सिख कौम बहुत अच्छी, सिख कौम बहुत अच्छी, सिख कौम बहुत अच्छी, लेकिन जब ये हक की बात करते हैं तो ये तो गद्दार बन जाते हैं। वही बात आ गई कि सिख हिंदुओं के लिए लड़े तो फरिश्ते कहलाए, देश के लिए लड़े तो शहीद कहलाए। जब इन्होंने अपने हक की बात कर दी तो तुम लोगों ने इनको खालिस्तानी कभी बोल दिया, कभी आतंकवादी बोल दिया। हे, आज तुम बोलते हो हम देश बंद हो रहा है, चार घंटे के लिए सिखों ने क्या बोल दिया पंजाब के लोगों ने कि देश को बंद करेंगे, तो तुम लोगों के जो है चलूने लड़ने शुरू हो गए। लेकिन जब ये देश छह महीने तक जो है मोदी ने लॉकडाउन करके रखा, बंद रखा, तीन लाख कंपनियां बंद हो गई, लाखों लोग जो है सड़कों पे आ गए, तब तुम लोगों की जीडीपी कौन सी हाई होगी थी, कोई बताएगा मेरे को? ये दोगली जो तुम्हारी सोच है ना, इस सोच से मुझे बहुत चिढ़ है। ये सोच जो नोटबंदी के टाइम जो है डेढ़ महीने तक सारे लोग दस दस रुपए को तरसते रहे, तब तुम लोगों ने किसी ने विरोध नहीं किया। लेकिन अगर किसानों ने अपने हक और सच की मांग करने के लिए एक दिन के भारत बंद, बंद करने के ऐलान कर दिया, वो भी चार घंटे के लिए, तो तुम लोगों ने विरोध करना शुरू कर दिया कि हम साथ नहीं है। क्या हमारा हिंदू धर्म ये है, हमारे सनातन धर्म ने ये सिखाया है? हमें तो श्रीमद् भागवत गीता में एक ही बात सिखाई थी कि अधर्म का साथ देने वाला भी अधर्मी होता है। तो एक बात बोलूंगा कि जाकर जो है ना, थोड़ा सा जाओ प्रसादा खाओ, बाबा नानक का प्रसादा है वो प्रसादा खाओ, तुम लोगों की थोड़ी बुद्धि खुले, तुम लोगों को नजर आए। धिक्कार है यार, आज मैं अपने हिंदू कौम को बोलता हूँ कि तुम लोगों के ऊपर धिक्कार है यार कि म-, जिन लोगों ने तुम आज जो केस करते फिर रहे ना, जसविंदर भल्ला पे केस करते फिर रहे, उनसे एक बात पूछता हूँ, भगवान ने भगवान शिव शंकर के साथ हर हर लगा था, उसके बाद शिव शंकर ने अधिकार दिया था हर हर गंगे का, लेकिन तुमने हर हर मोदी बोलना शुरू कर दिया, तुम लोगों को तब शर्म नहीं आई बिल्कुल भी, एक परसेंट भी। सिर्फ इनकी गलती यह है कि सिखों ने कभी लंगर की सेवाएं तो आज साढ़े पांच सौ साल से चल रही है बाबे नानक के लंगर की सेवा, लेकिन सिखों ने कभी ढिंडोरा नहीं पिटा, इन्होंने बैनर नहीं लगाए। हमारे लगते हैं बैनर, जाल चले जाना मंदिर के बाहर चले जाना, वहां पे बैनर लगता है कि अगले महीने इक्कीस तारीख को दो बजे से जो है पांच बजे तक का भंडारा चलेगा, विशाल भंडारा चलेगा, और एक महीने पहले पर्चियां काटनी शुरू कर देते हैं। यहां पर जाओ, मंगल रात का जो है मंदिर, यहां पर मैं गया उस दिन, वहां पे क्या हो रहा है, कहते हैं कि जिन्होंने पर्ची कटाई है उनको सिर्फ एक एक पूड़ी मिलेगी। ये सच्ची बातें जाकर देखो, ये लंगरों के हाल है। ये चिंदी चोर की तरह एक तो हम लोग जो है सेवाएं करते हैं, उसमें भी एक एक महीना पहले पर्चियां काटनी शुरू कर देते हैं। हमें अपने आप को सोचना चाहिए, ना कि हमें सिखों के ऊपर प्रश्न उठाना चाहिए। ये सेवाएं तो निरंतर चल रही है। आज तुम लोगों ने साबित कर दिया कि सिख अगर हमारे को बोलते हैं कि हम हिंदुओं से अलग नहीं है, जमीन और आसमान का फर्क है। क्यों? क्योंकि ये सेवा तो पांच सौ साल से चलती आ रही है, लेकिन आज सिखों ने अपने साथ तुमने देख लिया कि लाखों सिखों ने अपने लिए जो है थोड़ा सा जो है अपने सिख भाइयों के लिए, अगर हिंदू भी है, सिख भी है, राजस्थानी भी है, पूरे देश दिल्ली के लोग भी है, उनके लिए अगर कोई सेवा दे दी तो उसके लिए तुम लोग बोलते हो कि funding कहां से आ रही है। यह सवाल तुम्हें साढ़े पांच सौ साल से क्या लॉकडाउन के समय पूछना था, तुम लोगों ने पूछा? आज बोलते हो कि नहीं ये इनके सेवा आ रही, इनको पाकिस्तान funding कर रहा है। सिख जो है ना, पूरे सिख अमीर कौम है, अमीर धरती के राजे हैं ये, समझे। सतयुग जो होता था ना, उसमें ऋषि मुनि होते थे जूड़े वाले, वही ऋषि मुनि हैं ये सारे सिख, जो जूड़े की प्रथा है इनकी। तो ये फालतू बकवासबाजी अपनी बंद रखो, ठीक है ना। और जो लोग सवाल कर रहे हैं दस रुपए की जिन लोगों ने मक्खी खरीद कर मार कर नहीं मारी होगी, वो लोग बोलते हैं कि आज सिखों ने जो है कहां से इनके पास funding आ रही है। तुम्हारी औकात है पूछने की, मुकाबला है तुम्हारा। सिखों की दरिया दली का जो है ना विदेश तक ढिंडोरा पिटा हुआ है। और हम लोगों के मजाक जो है ना, अगर मैं बताऊंगा ना, किसी दिन बताऊंगा हमारे धर्मस्थलों में कैसे मजाक है। अरे हम लोग तो मर जाए, अभी मैं मर जाऊंगा ना साला मेरे घर वालों को आफत पड़ जाएगी कि लाखों रुपए दफनाने के लिए, क्रियाक्रम करने के लिए कहां से लेकर आए। हमने जो अपने धर्म की लूट खसूट बनाई हुई है ना, बस फर्क ये है किसी की ईमानदारी से चले तो तुम्हें लग रहा है ये बाबे नानक का लंगर है, इस पे किंतु परंतु ना करो, तुम्हारे खुद के घरों के बर्तन खाली खड़कने शुरू हो जाएंगे, याद रखना। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह, जय माता दी।